हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? The AVZ academy की तरफ से मैं मोहम्मद आफ्ताब आलम। प्यारे बच्चों, अगर आप NIOS ओपन बोर्ड के 10वीं क्लास के स्टूडेंट्स हैं, सब्जेक्ट ले रखा है data entry operation, जिसका पेपर कोड है 229, और अगर आप एग्जाम देने वाले हैं अक्टूबर सन 2022 के अंदर, और अगर आप इस सब्जेक्ट के अंदर पास होना चाहते हैं, अच्छे नंबरों से पास होना चाहते हैं, अच्छी परसेंटेज लाना चाहते हैं 10वीं क्लास के अंदर, तो प्यारे बच्चों आप लोगों को data entry operation से रिलेटेड जितने भी Question Paper हैं प्रीवियस ईयर के, उन सभी Question Paper की आप लोगों को अच्छे से तैयारी कर लेनी चाहिए। और इसी के क्रम में मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं 23 अप्रैल सन 2022 का ये Question Paper, जो कि सैटरडे को हुआ था NIOS ओपन बोर्ड के 10वीं क्लास के बच्चों का। और बच्चे जो है ये बता रहे थे कि जो पेपर है बहुत ही मीडियम टाइप का आया था, ऐसा नहीं है कि बहुत हार्ड था या बहुत इजी था, मीडियम टाइप का था। लेकिन कुछ बच्चों की शिकायत ये भी थी कि जो हमें जो पेपर है वो बहुत ज़्यादा लेट दिया गया, जिसकी वजह से हमारे कुछ क्वेश्चंस छूट गए हैं। तो प्यारे बच्चों, आप इन क्वेश्चंस की अच्छे से तैयारी कर लें ताकि जो है आप लोगों को data entry operation के अंदर कोई भी दिक्कत ना हो, और जो आप लोगों का थ्योरी का एग्जाम 40 मार्क्स का होता है उसमें आप आराम से 30-32 नंबर 35 नंबर लेकर आ जाएं। और बहुत सारे बच्चे जो कंप्यूटर जानते हैं, चलाना अच्छे तरीके से जानते हैं, तो वो बच्चे जो है 40 में से 40 भी ला सकते हैं। ये ऐसा बढ़िया सब्जेक्ट है, तो आप जो है प्रैक्टिकल के बाद थ्योरी की तैयारी कर दीजिए। और हाँ, एक बार आप लोगों को मैं ज़रूर बता दूं कि आप जो है अच्छी तरीके से जो है कंप्यूटर आ, सीख लीजिए अगर आप लोगों को नहीं आता है तो। और अगर आप लोगों को कंप्यूटर बिल्कुल भी नहीं आता तो आप लोगों को थ्योरी एग्जाम के अंदर बहुत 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 ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो आइए अब इस Question Paper को देख लेते हैं। और प्यारे बच्चों, अगर आप लोगों को इसी तरीके से बाकी भी सब्जेक्टों के अप्रैल वाले Question Paper चाहिए, न्यू Question Paper चाहिए, जिससे कि आप लोगों को ये आइडिया मिल जाए कि भाई सन 2022 के अंदर किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो जो है आप मुझे व्हाट्सअप करें। मेरे WhatsApp number 7678696142 पर डिस्क्रिप्शन में मैंने आप लोगों को व्हाट्सअप नंबर दे दिया है, आप वहां से भी चेक कर सकते हैं। और आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और बाकी प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो आइए बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे ये Question Paper है, और इस Question Paper के अंदर जो है आपके मतलब के क्वेश्चन हैं, ज़्यादा हार्ड भी नहीं है, ज़्यादा इजी भी नहीं है, मैं आपको पहले बता चुका। अब आप पर डिपेंड करता है कि भाई आपको ये Question Paper कैसा लगता है। अगर आपको ये पेपर हार्ड लगता है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और इस तरह के और भी Question Paper के लिए आप मुझे कमेंट ज़रूर करें। 40 मार्क्स का था, जैसा कि मैंने आपको बताया, 2 घंटे दिए जाते हैं आपको, लेकिन अप्रैल वाले बच्चों को 2 घंटे नहीं दिए गए थे और उनको सिर्फ और सिर्फ 1 घंटे का समय दिया गया था। पेपर उनका 1 घंटा लेट स्टार्ट हुआ था। तो मैं भगवान से प्रार्थना करूंगा कि आप लोगों के साथ भी ऐसा ना हो।
तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर आप देख पाएंगे, match the following and write your answer in the answer book. और ये आपका मैच द कॉलम था। ये जो आंसर है वो सही पूरे नहीं है, तो आप जो है इसके आंसर पे ना जाएं, ठीक है, और अपने हिसाब से इस पे एक टिक लगाएं। और प्यारे बच्चों, अगर आपको इस सब्जेक्ट के यानी कि 229 सब्जेक्ट के और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चाहिए और बाकी प्रीवियस ईयर के Question Paper चाहिए तो आप मुझे व्हाट्सअप ज़रूर करें और मैं आपको सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ओनली 20 रुपीज़ में प्रोवाइड करवा दूंगा। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, 20 रुपीज़ में आपको पिछले साल के सभी Question Paper मिल जाएंगे, जिससे कि आप जो है अपने एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर पाएँ। ये आपके ट्रू फॉल्स थे, ठीक है, ये हिंदी मीडियम में। क्वेश्चन नंबर 3, इन क्वेश्चंस को आपको डिफाइन करना था। बहुत बहुत आसान लगा मुझे ये डिफाइन करने वाला। और प्यारे बच्चों, मैंने data entry सब्जेक्ट को अपने चैनल पर बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा भी रखा है, तो अगर आपको कंप्यूटर नहीं आता तो आप जो है हमारी वीडियो देखकर अपना कंप्यूटर सीख सकते हैं और अपने एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। ये रहा क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 6 देख लीजिए, ये क्वेश्चन आंसर हैं आपके और ये भी आपके प्रश्न उत्तर हैं हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए। क्वेश्चन नंबर 7 देख लीजिए, उतार लीजिए। और अगर वीडियो देखकर आपको क्वेश्चन उतारने में दिक्कत हो रही हो तो आप इसका पीडीएफ ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ओनली 20 रुपीज़ में। और ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको व्हाट्सअप कर दिए जाएंगे पीडीएफ के रूप में, जिसका आप प्रिंट आउट निकालकर अपना एग्जाम की तैयारी कर पाएंगे। क्वेश्चन नंबर 8, प्यारे बच्चों, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो वीडियो देखते हैं, असाइनमेंट उतार लेते हैं, प्रैक्टिकल देख लेते हैं और अपना पूरा फ़ायदा कर लेते हैं, लेकिन जो है चैनल को लाइक, लाइक सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो प्यारे बच्चों, आप प्लीज़ अगर अपनी पढ़ाई से प्यार करते हैं, अपने फ्यूचर से प्यार करते हैं और अगर आप लाइफ में कुछ करना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, ताकि जितनी भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वाली वीडियो है आप लोगों तक टाइम पर पहुंचती रहे। क्वेश्चन नंबर 8 के बाद यहाँ पर देखते हैं, ये देखिए बहुत अच्छी तरीके से ये क्वेश्चंस दिए गए हैं, बहुत आसान क्वेश्चन है। और अगर आप इनके आंसर लेना चाहते हैं मुझसे और इससे रिलेटेड अगर आप लोगों को और भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए तो उसके लिए आप मुझे व्हाट्सअप जरूर कर लें। Thank you for watching my video.